हाय व्यूअर्स, मैं हूँ डॉक्टर प्रेम जी आयुर्वेदिक। आज मैं इस वीडियो में आपको white discharge यानी सफ़ेद पानी आना बंद करने वाली और उसका वजह आने वाली प्रॉब्लम्स को दूर करने वाली घरेलू नुस्खे को बताने वाला हूँ। तो आप अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी नया वीडियो अपडेट पाने के लिए। अभी चलता हूँ इस वीडियो के अंदर। white discharge स्त्री के लिए बहुत बुरी प्रॉब्लम है। white discharge किसी किसी को प्रेगनेंसी में और किसी किसी को थोड़ा दिन आकर बंद हो जाता है और किसी किसी को हमेशा आता ही रहेगा। इसका वजह से स्त्री का योनि swetpradaar आने से उधर खुजली, बदबू और गीला पड़ जाना हो जाता है। white discharge किसी में फंगल इन्फेक्शन का वजह और किसी किसी में हार्मोन इम्बैलेंस की वजह हो सकता है। कारण कुछ भी हो, अब मैं बताने वाली नुस्खों को यूज़ करके आसानी से इस swetpradaar को ठीक कर सकता है। आपको क्या करना है कि रोज़ तीन से छः लीटर पानी ज़रूरी पीना है और अंडरगारमेंट्स, इस अंडरगारमेंट्स को आप टाइट नहीं पहनना और खुजली बदबू ज़्यादा है तो रोज़ दो बार इस अंडरगारमेंट को चेंज करना और इस अंडरगारमेंट को गर्म पानी से धोकर गर्मी में सुखाना और वजनल एरिया को गीला नहीं होने दे। अगर गीला है तो साफ करना, ठीक है। अभी मैं बताने वाली इस नुस्खे को भी आप रोज़ यूज़ करना। इसके लिए आपको चाहिए होता है, ये है नीम का पत्ते है, ठीक है। आपको क्या करना है कि पहले इस नीम का पत्ते को लेकर आना है और इस पत्ते को ऐसा निकालिए, ठीक है। देखिए अच्छा सा ऐसा थोड़ा सा नीम का पत्ता लेकर आप कूट पीस कीजिए, ऐसा कूट पीस करनी है।
ठीक है, ऐसा थोड़ा सा कूट पीस करने के बाद आप इस पत्ते को एक बोल लेकर उसमें डालिए, ठीक है। अभी इसमें दो ग्लास यानी दो छोटा ग्लास का पानी डालिए इसमें। मैं अभी एक बड़ा ग्लास का पानी लिया है आपको दिखाने के लिए, आप तो छोटी ग्लास, दो छोटी ग्लास का पानी डालिए इसमें, ठीक है। अभी इसको क्या करना है कि एक ग्लास होने तक उबाल लीजिए, ठीक है। एक ग्लास होने के बाद इसे छान कर एक शीशी में रख लीजिए। ऐसा इस नीम का पत्ते की पानी से आप योनि को दो तीन बार साफ करने से इस सफ़ेद पानी का प्रॉब्लम ठीक होता है, ठीक है। और ऐसा बहुत इस white discharge की ठीक करने वाली बहुत घरेलू नुस्खे हैं। मैं आपके लिए एक एक करके वीडियोस बनाता ही रहूँगा। तो आप अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी दबाइए। मेरी इस वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। इस वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।